अब बड़ा important topic आता है भाई और वो important topic है जिसके लिए सब इंतिजार कर रहे थे हैं ने बहुत सारे comments देखे जिसमें मुझे मिला के sir financial market पूरा complete होना चाहिए जी भाई मैं सुन रहा था आप सब की बात तो चलिए उस important topic को पढ़ना चालो करते हैं जो के है trading procedure in stock market मैं आशी तो trading procedure के अंदर सबसे पहली चीज क्या आती है सबसे पहली चीज है आप एक broker को select करो broker वो बंदा होगा जो market में आपके shares के साथ trade करेगा क्योंकि आप अकेले वो काम नहीं कर सकते हो as a company you need some experts over there जिनको आप hire करें जिनके थूँ आप अपने shares जो है share capital जो है वो market में issue करें और public से पैसा देस करें तो यह broker होता कौन है individual भी हो सकता है एक partnership firm भी हो सकती है या एक corporate body भी हो सकती है पुरी की पुरी ए company हो सकती है जो यह चीज़े handle करे it depends आप किसको hire करते हैं इससे आप उन formality से फिर से मैं वहीं बोलूँगा वही रटी होई line के formalities complexities से ऐसा company बच जाते है और सारा काम किसको देते हैं broker को तो सबसे पहला काम क्या है अगर आप stock market में जाना चाते है stock market में अपने shares को list करना चाते हैं तो सबसे पहली चीज़ क्या है एक broker उठाओ select कर लो individual भी रख सकते हो partnership firm को भी रख सकते हो brokers की पूरी team उठाला ले आओ जल्दी ले आओ एक चीज में shares issue करना चाते है तो आपके बहाग पर ये shares issue भी करेगा so he will handle every single thing that is related to the stock exchange तो next topic हमारा है trading procedure on stock exchange ठीक है काफी लोगों को बड़ी दिक्कत हो रही है इस particular topic में क्योंकि जो चीज़ आप समझ नहीं पा रहे हो ना वो ये चीज़ है कि इसमें किसको लेके चले क्या company को सोचें क्या खुद को सोचें तो सबसे पहले it is you जिसके बारे में आप सोचके चलेंगे trading procedure अगर पढ़ना है खास कर जो stock exchange का है उसमें आपको ये ध्यान रखना है कि CBSC 12th board आपको categorize कर रहा है यहाँ पे आपको खड़ा कर रहा है as an investor और फिर सिखा रहा है कि trading procedure होता कैसे है तो सब सबसे पहली चीज़ selecting a broker सबसे पहला काम क्या करोगे आप आपको एक broker को चूज करना पड़ेगा जिसके थूँ आप company के shares या तो खरीदोगे या तो बेचोगे अगर आपके पास broker नहीं है तो आप company को कैसे diet contact करोगे मतलब रात को जाके दर्वाजा थूड़ना खटकर आप नहीं बिटा सबजी भाजी थूड़ना है आपको क्या करना पड़ेगा आपको जाना पड़ेगा एक broker के पास जो के एक mediator है intermediary है जिसके थूँ आप shares में deal कर सकते हो नाव ये broker एक individual भी हो सकता है छोटी सी जगया office लेके बैठा है computer है बड़िया market में trading करता है आप जाओ आ काम हो गया being an individual being an investor potential investor जो market में पैसा लगाना चाहता है आप सबसे पहले क्या धूंडोगे एक broker जिसके थूँ आप company के shares खरीदना चाहते हो दूसरा काम आप क्या करने वाले हो you are going to open a deemate account with a depository मैं बड़े अच्छे से precise तरीके से बताने वाला हूँ बिलकुल ध्यान से सुन काम है वो यह है कि एक bank account open कराना पड़ेगा मान लो हमने SBI के पास bank account खुलवा लिया कभी गयो SBI में ऐसे खुननस काई हुए लोग बठे रहते ना अगर उनसे बोल दो सर वो पैसे जमा करने तो है काई के पैसे जमा करने तो मेरी सेविंग ती जीतना गरम क्यों नहीं नही आपका पैसा channelize होगा पैसा deposit होगा पैसा आप निकाल भी सकते हो बिना bank account के because मैं shares chapter में भी बता चुका हूँ के share market पूरा bank के through deal करता है cash dealing है ही नहीं क्योंकि आप देला भर के company के पास नहीं पहुंचोगे so you have to keep in mind that you should be having a bank account now जो companies की securities है वो company bank को hand over खोड़ना करेगी company उसके तो भी एक bank जैसा चलो ठीक है मालो depository वो जगह है जहां पे shares electronically stored होते हैं रखे जाते हैं online system है पूरा national securities depository limited या central depository services limited यह दोनो asset depository systems हैं जहां पे securities electronically stored होती है आपको क्या करना है इस जगह पे इन भाई साब यह जो दो organizations है इनके पास DMAT account open करवाना पड़ता है क्योंकि आप तो securities में deal कर रहे हो ना bank क्या होता है फिर bank एक medium है आप as an investor इस bank को connect करोगे DMAT account के थूँ तो क्या होगा as an investor ध्यान से सुनना जब भी आपको shares खरीदने होंगे आप broker को बताओगे but obviously broker आपके bank को contract करेगा और यहां से पैसा channelize करेगा company के पास और इस DMAT account के अंदर क्योंकि यह कौन सी जगह है जहांपे आपकी securities electronic form में store की जाती है यहां से निकलेंगी securities आपके DMAT account के अंदर securities store हो जाएंगी तो कभी भी यह मस्त सोचना कि जो आप shares hold करते हो वो आपके bank account में होते हैं उसका एक अलगी bank होता है shares का और वो होता है depository जहां पर आपके shares electronically stored होते हैं जिस account के अंदर जैसे यहां पर पैसा store होता है ना कौन से account में saving account में यहां पर आपके shares save होते हैं किसके अंदर depository के अंदर किस नाम से कौन से account के नाम से DMAT account bank में होता है saving account current account depository में आपका को होता है, demate account, bank में क्या save होता है, आपका पैसा, depository में क्या save होता है, demate account में क्या save होता है, आपके आपने shares के लिए demate account open कर वा लिया है, आपने broker को choose कर लिया है, अब क्या करोगे आप order place करोगे broker के सामने जब broker के पास order place करने जाओगे तो आप चाहे तो directly चले जाओ उसके पास चले जाओ आप order place कर दो या फिर आप phone पे email पे भी confirmation दे सकते हो कि भाई इतनी securities इस company की इस price पे खरीद लेना वो आपका order ले लेगा ठीक है order हो गया फिर आता है executing the order the next point executing the order क्या होगा broker को अगर आपने बोला है तो broker आपके बहाँ पे securities को खरीदेगा securities को जो खरीदेगा उसके लिए वो एक order prepare करेगा यह जो order note होता है मतलब इसके अंदर वो पूरे details लिखेगा कौनसी security, name of the security लेगा उसके साथ साथ कितनी securities उसने purchase की है, किस price पे purchase की है, वो भी इसके अंदर लिखेगा उसके साथ साथ क्या लिखेगा इसके अंदर कि यार आखिर वो commission कितना charge कर रहा है उस पे मतलब जितनी भी detailing होगी इस order note के अंदर सारी चीज़े record हो जाएंगी वो उस पे sign कर देगा, खुद का sign ले लेगा ताकि एक confirmation हो जाए कि ये उसी ने prepare किया है order note prepare हो गया, आपका order execute हो गया है अब next point पे आ जाते है जो कह है settlement का, settlement का मतलब होता है कि कब वो securities आके आपके deemate account में reflect होने लगेंगी आपने खरीद तो लिया broker को बोल दिया, order place कर दिया broker ने order को initiate भी कर दिया, execute भी कर दिया लेकिन settlement का मतलब होता है actual में जब वो securities आपके account में आ जाती है देखो क्या होता है share market भी थोड़ा सा आजीब deal करता है आप अभी कोई share खरीदना चा रहे हो mainly मान लेते है 250 रूपीज पे लेकिन अभी share की pricing जो चल रही है वो चल रही है 260 रूपीज हो सकता है एकाद दो दिन में trade-off होके आपके वो shares आपके खाते में आए जब आपको actual में वो pricing मिल जाए जिस price के आप खरीदना चाते हो तो इसके लिए settlement के अंदर 2 points दिये हुए पहला होता है on the spot settlement मतलब जो settlement है वो on the spot होगा ये एक और नाम से कहलाता है और वो होता है T plus 2 days इसमें क्या होगा मान लीजे आपने कोई security में भी buy की है Monday को तो वो settle out हो जाती है Wednesday round तक दो दिन के अंदर-अंदर settle हो जाएगी ये कहलाता है on the spot settlement इसको एक और नाम भी दिया जाता है जो के कहलाता है T plus 2 rolling settlement ये जादा time नहीं लेता है और जो current week है उसी में दो दिन के अंदर-अंदर settlement हो जाएगा आपके DMAT account के अंदर वो security electronic form में reflect होने लगेंगी दूसरा होता है T plus 5 या T plus 7 settlement जो के एक और नाम से जाने जाता है forward settlement इसमें क्या होगा for the week आपने क्या किया को security को sell करने के लिए लगाया या buy करने के लिए लगाया और वो आने वाले time में या तो 5 दिनों में at the end of the week settle हो जाएगा या फिर next week में settle out होगा इसलिए इसको नाम दिया जाता है forward settlement दो तरह के settlement है T plus 2 जो के कहलाता है spot settlement और होता है T plus 5 या T plus 7 जो के होता है forward settlement आपको ये चीज़ भी मालूम होना ज़रूरी है कि जो working hours होते हैं वो होते हैं 9.55 से लेके 3.30 तक ये share markets का stock market का time period होता है यहाँ पे हम end कर रहे है the trading procedure in stock exchange बाबाजी की तरफ से धन्नेवाद कि आप लोगों ने हमें इतना प्यार दिया और हमने कुछी टाइम में 1000 subscribers क्रॉस कर लिये हैं So again मेरी ये request है कि अगर आप चाहते हैं कि हम ऐसे videos और लाते रहे झाल